नमस्कार दोस्तों, सीआईएसएफ का कोई भी फॉर्म फिल करने के लिए आपको एक बार तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना ही पड़ता है। जिस तरह से आपको एसएससी की किसी वैकेंसी को फिल करने के लिए एक बार आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, ठीक उसी तरह जब सीआईएसएफ में भी कोई फॉर्म निकलता है तो सीआईएसएफ के फॉर्म को भी फिल करने के लिए आपको एक बार वन टाइम रजिस्ट्रेशन तो करना ही पड़ता है। अगर हम लोग सीआईएसएफ में वैकेंसी की बात करें तो CISF fireman, constable, CISF tradesman, cookman, barber, cobbler, washerman, painter जैसी तमाम वैकेंसी सीआईएसएफ में हमें देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि सीआईएसएफ में आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। अगर आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो उसके बाद सीआईएसएफ की जब भी कोई वैकेंसी आएगी तो आपको एक आईडी और पासवर्ड मिलता है, उसी आईडी और पासवर्ड की मदद से आप सीआईएसएफ का कोई भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो भी सीआईएसएफ का फॉर्म फिल करना चाहते हैं, क्योंकि सीआईएसएफ का फॉर्म फिल करने के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Sarkari Helping को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं सीआईएसएफ में। सीआईएसएफ के ऑफिशियल पेज पर आना है। ऑफिशियल पेज का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे और अपने टेलीग्राम पेज पर भी डाल देंगे। अगर आप हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किए तो प्लीज़ टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हम अपने टेलीग्राम पर हमेशा सब कुछ सबसे पहले अपडेट डालते रहते हैं किसी वैकेंसी से रिलेटेड। अगर आप लिंक से नहीं आना चाहते हैं तो आप यहाँ पर गूगल पर आकर के सर्च कीजिए सेंट्रल इंडस्ट्रियल सेक्रेटरी फोर्स, तो आपको जो पहला लिंक मिलेगा वहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर जैसे आप दोस्तों यहाँ पर चले जाइएगा तो यहाँ पर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। जैसे न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो जो डोको जो जो यहाँ पर हम लोगों को इन्फॉर्मेशन खोजा जा रहा है, सारा इन्फॉर्मेशन हम लोगों को यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पर देखिए आपका जो नाम है, टेंथ के मार्कशीट में जो आपका नाम है उस नाम, नाम को यहाँ पर देख करके अच्छे से भरना है। उसके बाद फिर यहाँ पर वेरीफाई नेम में वही नाम को फिर से दोबारा यहाँ पर भरना है। फिर have you ever change name, क्या आपने कभी भी नाम चेंज किया? अगर नाम चेंज किया तो यहाँ पर यस कीजिएगा, और नाम चेंज करने के बाद आपने क्या नाम यहाँ पर किया था वो नाम को यहाँ पर फिल कीजिएगा। अगर आपने कभी भी नाम चेंज नहीं किया है तो आपको यहाँ पर नो करना है। उसके बाद नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर फादर्स नेम आपको फिल करना है। आपके टेंथ के मार्कशीट में जो फादर्स नेम है वो, वो फादर्स नेम आपको अच्छे से यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद फिर वेरीफाई फादर्स नेम में फिर पापा का नाम यहाँ पे आपको अच्छे से फिल करना है। फिर यहाँ पे मदर्स नेम में आपकी माता जी का क्या नाम है, जो मैट्रिक के मार्कशीट में हो या इंटर के मार्कशीट में हो, एकदम सही सही दोस्तों आपको यहाँ पर फिल करना है। फिर वेरीफाई मदर्स नेम में यहाँ पे आपको अच्छे से वेरीफाई मदर्स नेम में अच्छे से सारा कुछ फिल करना है। फिर डेट ऑफ बर्थ, जो आपके मैट्रिक के मार्क्स मार्कशीट मैट्रिक के सर्टिफिकेट में जो डेट ऑफ बर्थ दिया हुआ है उस डेट ऑफ बर्थ को वहाँ पर यहाँ पे फिल कीजिएगा। उसके बाद फिर वेरीफाई डेट ऑफ बर्थ में भी वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको दोस्तों फिल करना है। ये दो, ये दोनों चीज़ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अगर आप लड़का हैं तो आप यहाँ पर मेल चूज़ कीजिएगा, लड़की हैं तो तो यहाँ फीमेल चूज़ कीजिएगा, और ट्रांजिस्टर हैं तो आप ट्रांजिस्टर चूज़ कीजिएगा। उसके बाद फिर वेरीफाई में भी दोस्तों आपको सेम टू सेम इसी तरह से करना है। फिर इंटर लेटर है, सो मतलब करने का मतलब यहाँ पर जो कैप्चा दिया हुआ है इस कैप्चा को यहाँ पे फिल कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कीजिएगा।
सारा इन्फॉर्मेशन डाल लेने के बाद दोस्तों आपको आपके द्वारा डाला गया इन्फॉर्मेशन को एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पर्सनल डिटेल का यहाँ पर ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है और यहाँ पर फिर वेरीफाई मोबाइल नंबर डालना है, एक ईमेल आईडी आपको यहाँ पर डालना है, फिर वही कंफर्म कन्फर्म ईमेल आईडी डालना है। डाल देने के बाद दोस्तों आपको I agree पे क्लिक करना है, ये कैप्चा आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने लोडिंग का ऑप्शन आता है, यहाँ पर उसके ला जा रहा है you are successfully register with CISF online recruitment registration ID and password has been send to registration mobile number and email ID. यहाँ आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ईमेल आईडी पर रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड भेजा जा चुका है। आप अपने फ़ोन को जाकर के चेक कीजिए, आपके ईमेल और आपके मोबाइल नंबर पर आईडी और पासवर्ड भेजा जा चुका है। तो वही आईडी और पासवर्ड डाल करके आप सीआईएसएफ का कोई भी फॉर्म फिल कर सकते हैं।
तो दोस्तों अभी आपने देखा कि सीआईएसएफ में वन टाइम रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर आपके मन में किसी भी तरह का सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपके समस्या का समाधान किया जाएगा, आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो बच्चे सीआईएसएफ का फॉर्म फिल करना चाहते हैं, और आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से हमें हिम्मत मिलता है। हम लोग आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो प्रोवाइड हमेशा करते रहते हैं। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।